जवलपूर में नकली रेम डिसीवर मामले के तार राधानी राइपूर से जुड़े हैं राइपूर के दवा व्यापारी पंकच जेन ने आदिनाथ डिस्पोजल को 200 रेम डिसीवर का ओरडर दिया था ओरडर नहीं मिलने पर इसकी शिकायत पुलिस में की गई है अब में शिकायत दर्ज कराई गई कि उन्होंने सूरत की आदिनाथ डिस्पोजल नामा कंपनी है उसको रेम डिसीवर सहित अन्य दवाओं की सप्लाई का ओरडर किया था और उसे कंपनी के अकाउंट में 6,80,000 रुपे पेमेंट भी किया था पर अभी तक किसी भी दवा की सप् इसको रेम डिसीवर सहित अन्य दवाओं की सप्लाई का आडर किया था और उसके अकाउंट में 6,80,000 रुपे डाले थे किन्तों अभी तक न तो दवा की सप्लाई की गई है नहीं पैसा वापस किया गया है इसको तार से उनको जड़ा सिकायत दी गई है इसकी जाच की जा ही है और जो भी जाच में जो भी तक थाएंगे इसका दापर लखाने करवाई की जाएगी